अधिकारी लोग अपना रवैया नहीं बदल रहे हैं। अधिकारी लोगों को अपना रवैया बदलना पड़ेगा। उनको ये सोचना पड़ेगा कि ये शिक्षक हैं, कोई मजदूर नहीं है। आपने लिया ना परीक्षा भाई, आपने जब क्षमता परीक्षा ले लिया, उनकी जांच कर ली कि हाँ ये सक्षम आदमी है। अधिकारी लापरवाह नहीं, अधिकारियों को जो मन में दिमाग में है उनका दिमाग ठंडा कर देंगे हम लोग, ठीक ना। उनका उनका जो उनका जो पोस्टिंग का जो तरीका है और हमारा जो पोस्टिंग का तरीका, दोनों में अंतर नहीं है।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। बिहार में शिक्षकों की सहूलियत के लिए Transfer/Posting नीति बनाई गई थी, लेकिन Transfer/Posting नीति के बाद अब बनने के बाद जब उसके इंप्लीमेंटेशन की बारी है, अभी तो बहुत दिन बाकी है, ऑनलाइन एप्लीकेशन लिए जा रहे हैं, ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करने की लास्ट डेट में अभी बहुत समय बाकी है, लेकिन अभी से ही शिक्षक संगठनों ने, जो शिक्षक के जनप्रतिनिधि हैं, उन्होंने इसका विरोध करना शुरू कर दिया है। गलती है किसकी? अधिकारियों की है? नीति में क्या गलती है? हमारे साथ Jeevan Kumar हैं, शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र से जीत के आते हैं, एमएलसी हैं, बीजेपी के एमएलसी हैं, लेकिन पहले शिक्षकों की बात करेंगे।
जी।
शिक्षक शिक्षक के लिए ही आप काम करते हैं, शिक्षकों की ही बात करेंगे। Transfer/Posting नीति जो बन बनी शिक्षकों की सहूलियत के लिए बनी, तो फिर इसमें दिक्कत क्या हो रही है?
जी। जी जी। देखिए दिक्कत कहाँ है, अधिकारी लोग अपना रवैया नहीं बदल रहे हैं। अधिकारी लोगों को अपना रवैया बदलना पड़ेगा। उनको नहीं बदलना, उनको बदलना पड़ेगा।
अधिकारी रवैया नहीं बदल रहे हैं।
उनको ये सोचना पड़ेगा कि ये शिक्षक हैं, कोई मजदूर नहीं है कि जो आपके यहाँ मजदूरी करने आए हैं।
हम्म हम्म हम्म
इनको हम पेमेंट इसलिए नहीं करते हैं कि हमारे यहाँ मजदूरी करते हैं। उनको अपना रवैया बदलना पड़ेगा, उनको ये समझना पड़ेगा कि हमारे समाज के नायक हैं।
हम्म।
और आप भाई परीक्षा ले सकते हैं ना, आप परीक्षा लेकर कई तरह का जांच कर सकते हैं, भाई इनके में क्वालिटी है कि नहीं क्वालिटी है।
हाँ, उन्होंने सक्षमता परीक्षा लिया तो दिया।
आपने पर, आपने लिया ना परीक्षा भाई, आपने जब क्षमता परीक्षा ले लिया, उनकी जांच कर ली कि हाँ ये सक्षम आदमी है, आप आपने अपने हिसाब से क्वेश्चन सेट किया, उस वक्त तो आपको कोई नहीं तंग किया कि आप ये क्वेश्चन मत दीजिए, हल्का दीजिए, भारी दीजिए। जब आपने सब तरह से जांच कर लिया कि ये शिक्षक ये शिक्षक काबिल हैं, तब उनको मजदूर की तरफ क्यों ट्रीटमेंट करते हैं आप? ये गलत तरीका है। हम माननीय मंत्री
तो आप मान रहे हैं कि आप मान रहे हैं कि अधिकारी लापरवाह हो गए हैं, बेलगाम हो गए हैं?
अधिकारी लापरवाह नहीं, अधिकारियों को जो मन में दिमाग में है ना, उनका दिमाग ठंडा कर देंगे हम लोग, ठीक ना। उनका दिमाग में जो बैठा हुआ है ना, अभी हाउस चलने वाला है, अभी हाउस तुरंत आने वाला है, ये गलत उनके दिमाग में बैठा हुआ है कि हमारे शिक्षक मजदूर हैं, ये मजदूर नहीं है, ये हमारे,
वो तो कह रहे हैं कि होम डिपार्टमेंट में तो हम लोग गृह जिला को नहीं देते हैं।
अरे भाई नहीं देते हैं आप, गजब आदमी हैं।
वो तो पुलिस से तुलना कर रहे हैं कि पुलिस में होम डिपार्टमेंट में गृह जिला नहीं देते हैं।
पुलिस में तुलना करते हैं, उनकी नियमावली हमारे नियमावली में अंतर नहीं है, हमारे हमारी नियमावली और उनके नियमावली में अंतर नहीं है। उनका उनका जो उनका जो पोस्टिंग का जो तरीका है और हमारा जो पोस्टिंग का तरीका, दोनों में अंतर नहीं है। उनका सिस्टम अलग है, हमारा सिस्टम अलग है।
तो आप मान रहे हैं कि अधिकारी ये गोल गोल घुमा रहे हैं बस,
गोल गोल घुमाने का जो दिमाग में उनका बैठा हुआ है ना, अभी हाउस चलने वाला, आप देखिएगा मैं क्या करता हूँ, आप देखिएगा मैं क्या करता हूँ।
तो सदन में हंगामा होगा इस मुद्दे पर
मैंने नहीं बोलने का मतलब क्या है, कुछ दिनों से मैं, मैं नहीं बोलता हूँ केवल एक ही कारण से, माननीय मंत्री जी जो हैं, मैं देखता हूँ कि उनका पहल हमेशा सार्थक रहता है, इसीलिए मैं कम बोलने का प्रयास करता हूँ। इसका मतलब ये नहीं है कि मैं चुप रहने वाला आदमी हूँ। मैं देखता हूँ, आज भी मैंने देखा है, स्टेटमेंट देखा माननीय मंत्री जी का, जी शिक्षा मंत्री का, कि सॉफ्टवेयर में बदलाव आ रहा है, तो थोड़ा मुझे लगता है कि चलिए मंत्री जी हैं, थोड़ा समझदारी से काम ले रहे हैं, पढ़े लिखे आदमी हैं, पहले भी मतलब कि शासन प्रशासन रह चुके हैं, तो थोड़ा मैं थोड़ा मेरे अंदर सुकून हो जाता है, चलो भाई कुछ अच्छा काम तो कर रहे हैं।
शिक्षा मंत्री का।
ऐसे जब जैसे ही वो उनकी नई लेटर निकली, जो पत्र निकला वहाँ पे दस जिला में, सॉरी, दस अनुमंडल में ट्रांसफ़र के लिए आप कहीं आवेदन दे सकते हैं, तो मैंने उसका विरोध किया। मैं पहला आदमी हूँ पूरे बिहार में जिसका मैंने विरोध किया और मैं सारी चीज़ों को उसमें अपने पत्र में अंकित किया और मैंने मुख्यमंत्री जी को संज्ञान में देने का प्रयास किया। मैंने सीएम को चिट्ठी लिखा, आदरणीय मुख्यमंत्री जी को चिट्ठी लिखा और मैं फिर माननीय मंत्री जी को भी चिट्ठी लिखा, मैं दोनों को चिट्ठी लिखा।
आपने विरोध किया है कि अभी आगे भी करते रहेंगे?
मैं विरोध किया हूं और जब तक ये मामला पूरा सॉल्व नहीं होता है तब तक मैं इसका विरोध करता रहूंगा। मैं चाहता हूं कि बिहार में शैक्षणिक वातावरण अच्छा बने, ढंग का बने और लगे कि बिहार में शैक्षणिक वातावरण बदल रहा है, मूल अमूल चूक परिवर्तन होने की दिशा में है।
नहीं ठीक है, हम हम मानते हैं जीवन जी, आपको लगता है कि शिक्षकों के सहूलियत के लिए ये Transfer/Posting नीति बनी थी, तो क्या उनको सहूलियत नहीं हुई इससे?
जी जी। अभी अच्छा कैसे मानिएगा सॉल्व हुआ? आप बताइए कि आप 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 नियम में डाल दिए कि दस अनुमंडल, पता है आपको दस का दस का मतलब क्या होता है? आपने जब नियोजित शिक्षकों को राजकर्मी का दर्जा देने की बात की थी, आपने जब लाइब्रेरियन को दर्जा देने की बात की थी, तो क्या किया था आपने उसमें? आपने नियमावली क्या बनाई थी? आपने बोला था कि आप जिला का आप जिला का ऑप्शन दीजिए, तीन जिला का मैक्सिमम आपने ऑप्शन दिया था, और दस अनुमंडल ला के आप उनको दसवां जिला भेज रहे हैं। जैसे अरवल में एक जिला, अरवल में एक अनुमंडल में एक जिला है, जहानाबाद में मतलब आप देख लिए तो, और आप तीन जिला से पार चौथा जिला में भेज रहे हैं, ये कौन तरीका है भाई? अरे आपको सहूलियत देने के हिसाब से आपने कहा था कि हम एक नई नीति लाएंगे जिसमें कि शिक्षकों को जो है Transfer/Posting की जाएगी और उससे उनको सहूलियत होगा। इस सहूलियत देने के बजाय और उनका उनको तंग करने का आपने मादा बना दिया है और फजीहत कर रहे हैं।
ये और फजीयत ही हो रहा है,
पूरा बिहार में कम से कम सैकड़ों लोगों का हमें फ़ोन आया, अब सैकड़ों शिक्षक, दो तीन सौ शिक्षकों का फ़ोन आया।
तो वो तो फिर धरना देंगे, हड़ताल करेंगे, आपको दिक्कत होगा।
भाई उन्होंने कहा कि जब हाउस चलेगा तो मैं धरना दूंगा। हमने कहा कि भाई इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब हम हमारे मंत्री जो हैं समझदार हैं और समझदारी से काम ले रहे हैं और उनको लगता है मनमानी कर रहे हैं।
लेकिन फिर आप तो करें ना कि अधिकारी मनमानी कर रहे हैं।
मैंने देखा है, मैंने देखा है और इसलिए मैंने चिट्ठी भी लिखा मंत्री जी को, मैंने माननीय मंत्री जी को चिट्ठी भी लिखा है और माननीय मुख्यमंत्री जी को भी चिट्ठी लिखा है कि इसको संज्ञान संज्ञान में लीजिए, नहीं तो असंतोष बिहार में बढ़ रहा है और अभी के डेट में हम हम नहीं चाहते किसी भी तरह से असंतोष पूरे बिहार में बढ़े।
क्या ये तेवर आपका सदन में भी दिखेगा अधिकारियों के प्रति?
हम हमेशा तेवर में बात करते हैं और सही चीज़ को हमेशा सपोर्ट करते हैं, हम हमेशा सपोर्ट करते हैं। हमने हम हम तो बोल रहे हैं ना भाई, गलत है जो गलत है, हम हम बोल रहे हैं ना भाई कि मंत्री जी का हमने बयान देखा तो थोड़ा मेरे अंदर सुकून हुआ।
लेकिन जो गलत है वो गलत है,
जो गलत है जो गलत है और जो सही है सो सही है। हम उनके इस बयान का समर्थन भी करते हैं कि कम से कम उनको भी ये बात लग गया, उनको भी उनको भी ये बात लगा कि नहीं कुछ मतलब गलतियां हुई हैं, इसे संशोधन की बात कर रहे हैं तो इसका हम सपोर्ट भी कर रहे हैं।
इसे संशोधन की बात कही
हम जानते हैं कि वो सुलझे हुए आदमी हैं और उनको जब पता चल जाएगा कि भाई ये गलतियां हुई है तो उसको समेटने का काम करेंगे। और मुझे लगता है कि सदन से पहले ये मामला जो है डिस्पोज ऑफ हो जाएगा। हमें लगता है कि सदन से नहीं हुआ तो सदन में फिर हम हंगामा करेंगे, हमारा अधिकार है, हम बातों को रखेंगे वहाँ पर।
नहीं हुआ तो आप माना कि अधिकारी मनमानी कर रहे हैं,
एकदम मनमानी कर रहे हैं। उनको लगता है कि शिक्षक हमारे बीच जो हैं वो मजदूर हैं और मैं उनको बताना चाहता हूं कि शिक्षक हमारे मजदूर नहीं है बल्कि समाज के नायक हैं वो।
समाज के नायक हैं शिक्षक। देखिए शिक्षकों को लेकर कहा जाता है कि वो एक ऐसी शख्सियत है शिक्षक जिनके गोद में प्रकाश और प्रलय दोनों ही पलते हैं। तो देखना होगा शिक्षकों को लेकर जो Transfer/Posting नीति को लेकर जो बवाल हुआ है, सदन में भी इसकी गूंज सुनाई देगी। और Jeevan Kumar हमारे साथ थे, क्या कुछ उन्होंने कहा है, अधिकारियों ने बड़ी चूक की है, अधिकारियों पर गुस्सा फूट पड़ा है, कहाँ क्या गलती हो रही है, शिक्षा मंत्री के बयान का समर्थन भी कर रहे हैं। आप खूब समझ रहे हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, इस वीडियो को अगर आप Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।